नमस्कार, इन खबर में आपका स्वागत है। मैं विद्याशंकर तिवारी हूँ। दिल्ली के चुनाव में आज कई तस्वीरें ऐसी सामने आई जो सोशल मीडिया पे काफ़ी वायरल हुई। लक्ष्मी नगर के एक मतदान केंद्र पे जब ढोल नगाड़ों के थाप के साथ कुछ लोग पहुँचे तो ऐसे लगा कि आखिरकार ढोल नगाड़ों के साथ ये लोग मतदान करने क्यों आ रहे हैं। बट वहाँ पे पहुँचने के बाद पता चला कि जो धनंजय ध्यानी ढोल नगाड़ों के थाप के साथ नाचते गाते आ रहे हैं, उनकी आज मैरिज है और उनके साथ जो बाराती आए थे सात आठ, उन, वो भी उनके साथ शिरकत कर रहे थे। तो सबका उसी मतदान केंद्र पे आ, नाम था, लिहाजा वहीं पे मतदान करना था। तो इन लोगों ने प्लानिंग ये की कि कन्यादान से पहले जो है मतदान करेंगे और उसी उत्सव के साथ वहाँ पहुँचेंगे जिस उत्सव के साथ हम मैरिज करने जाएंगे। लिहाजा उन्होंने वहाँ पे सबसे पहले मतदान किया। मतदान करने के बाद उन्होंने लोगों से अपील की कि सब लोग मतदान जरूर करें। उन्होंने कहा कि उनकी मैरिज तो दिसंबर में ही तय हो गई थी, लेकिन ये बात नहीं पता थी कि 8 फरवरी को उनका जिस दिन मैरिज तय हो रही है, कि डेट फिक्स हो रही है, उसी दिन दिल्ली का चुनाव पड़ जाएगा। बहरहाल दिल्ली का जब चुनाव का ऐलान हुआ और ये डेट पता चली, उसी दिन उन्होंने ये तय कर लिया था कि आ, कुछ भी हो जाए वो मतदान करने ज़रूर जाएंगे। और अपनी होने वाली पत्नी को भी उन्होंने वहीं से फ़ोन किया कि आप भी ज़रूर मतदान करना। तो वो फेज थ्री से जो है बुराड़ी मतदान करने के लिए पहुंची हुई है, यानी कि उनकी पत्नी भी वहां से मतदान करके ही मैरिज करने के लिए आएंगी जहां पे दोनों को मिलना था। तो इस तरीके से एक ये तस्वीर खूब वायरल हुई, चर्चे में है, इसका वीडियो भी जो है वायरल हो रहा है। और दूसरी तस्वीर जो है वो 110 साल की उस नयन तारा मंडल का तस्वीर वायरल हो रही है, जो कि राजधानी की सबसे बुजुर्ग मतदाता मानी जा रही हैं, बल्कि अब उनकी उम्र 111 साल हो गई है, ऐसा बताया जा रहा है। तो उन्होंने भी क्या किया कि सबसे पहले उन्होंने मतदान का नयन तारा नहीं बल्कि कली तारा मंडल उनका नाम है, तो उन्होंने सबसे पहले मतदान किया सी आर पार्क में जा कर के, उसके बाद अपनी उंगली पे स्याही के निशान लगवाए और फिर सभी लोगों से अपील की कि आपको भी मतदान जरूर करना चाहिए। एक बात बता दें आपको कि राजधानी में जो है 100 साल से ऊपर के लगभग 150 मतदाता हैं, उसी में से सबसे बुजुर्ग मानी जा रही हैं कली तारा मंडल। कली तारा मंडल के बारे में कहा यह जाता है कि अविभाजित भारत, यानी कि उस समय तो भारत पाकिस्तान का बंटवारा हुआ था, तो बांग्लादेश जो है पाकिस्तान में था, तो वहाँ के बारह साल की वो रहने वाली है। 1908 में जन्मी मंडल ने उपमहाद्वीप के जो भी दौर चले हैं वो सब कुछ अपने आंखों से देखा है। उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत पाकिस्तान और उन्नीस सौ इकहत्तर में जो है पा, पाकिस्तान बांग्लादेश का जो विभाजन हुआ वो भी उन्होंने देखा। और उसके बाद जब वो राजधानी में आ गई तो उन्होंने कई बार शरणार्थी कैंप में भी रहा, शरणार्थी का भी दर्जा रहा, बाद में वो यहाँ के निवासी बनी और इस तरीके से उन्होंने यहाँ पे मतदान किया। और मतदान करने के बाद उन्होंने सबसे कहा कि आप भी मतदान कीजिए। उन्होंने ये भी बताया उन उनको एक ऐसा मतदाता माना जा रहा है जो अभी तक भारत में हुए सभी चुनावों को उन्होंने देखा है, यानी कि जब लंबे लंबे मतपत्र हुआ करते थे, उस पर जो है निशान लगाया जाता था, उसको मुँह फोल्ड करके फिर मतपेटियों में डाला जाता था। वो दौर और फिर आज का दौर सब कुछ उन्होंने देखा है। तो उनके जो जिस तरीके से उन्होंने मतदान किया, जिस तरीके से लोगों से मतदान करने की अपील की, उसकी भी काफ़ी Social मीडिया पर चर्चा हो रही है। तो दिल्ली की ये दो तस्वीरें जो है चर्चा का विषय बनी हुई है। तो आप ऐसी खबरों के लिए देखते रहिए हमारा digital channel InKhabar. Thank you.